सबी को नमस्ते तो हमें टोकते हैं हमारी हर एक गतिविधी पर उनकी नजर होती है और इसलिए हमें मातापिता पसंद नहीं आते और टोकना नहीं कई बार तो वो मार तक देते हैं पिटाई तक कर देते हैं और जो पडोसी होते हैं वो बहुत प्यार करते हैं हम कितना भी कुछ गलत क्यों ना कर रहे हूं, वो प्राय करके हमें नहीं टोकते, हमें कुछ नहीं कहते, इसलिए हमें अपने दोस्त भी पसंद आते हैं, ऐसे दोस्त, जिनें मेरे अच्छे बुरे से लेना देना नहीं है, बस वो मेरे साथ रहते हैं, तो इसलिए मुझे वो हां में हां मिलाए जो उसके काम में टोका टाकी न करे लेकिन हम सब अच्छी तरह से जानते हैं कि ये स्वच्छंदता उस बच्चे को पतन की तरफ ले जाती है इसलिए माता पिता तो अच्छी तरह से जानते हैं कि अगर बच्चे को भी छूट दे दी कि वो चाहे अच्छा करे चाहे बुरा करे तो ये उसके लिए अहित करें उसके जीवन का निर्माण इससे नहीं होगा उसके जीवन के निर्माण के लिए तो उसको परिशम करना पड़ेगा उसे मेहनत करनी पड़ेगी इसलिए उसको पढ़ाई के लिए उसको खान पीन के लिए उसको मेहनत करने के लिए माता पिता लगातार नजर रखते हैं और टोकते रहते हैं गलत को गलत बोलते हैं सही को सही बोलते हैं लेकिन वो तो एक बच्चा है वो तो छोटा है उसे नहीं पता इसलिए वो प्रायह करके अपने माबाप के पास नहीं रहना चाहता है वो दोस्तों के पास जादा रहना चाहता है लेकिन जो बुद्धिमान लोग हैं वो क्यों इस तरह का व्यभार करते हैं हम अपने विशय पर आएंगे सत्यार्थ प्रकाश हमारा विशय है दुनिया में इस समय कोरोना महमाली इतने बुरी तरह से फैली हुई है कि अच्छे अच्छे बड़े बड़े धनाड़े लोगों के भी घुटने टिग गए इसके सामने और केवल कुछ ही लोग इसमें काम आए जो डॉक्टर हैं जो चिकित सक हैं वो काम में आए कई बार ऐसा होता है कि हम इतने बुरे रोग से घिर जाते हैं कि अपरेशन ही एक मात्र इलाज बचता है और कोई उसका उपाए ही नहीं बचता हम बेहिचक होकर के डॉक्टर के सामने अपने शरीर को छोड़ देते हैं अब वो चाहे चीरे, काटे, कुछ भी करे हमें डॉक्टर पर भरोसा होता है क्योंकि हम जानते हैं कि डॉक्टर हमारे सरीर को चीरेगा डॉक्टर जो भी करेगा वो हमारे हित के लिए करेगा बेहोश करेगा जब वो हमें दवाई देता है तो वो कडवी होती है हम उसकी कडवी दवाई खा लेते हैं क्योंकि हमें पता है डॉक्टर हमारे हित के लिए कर रहा है जब व्यक्ति बुद्धिमान हो जाता है तो फिर वो ये नहीं देखता कि सामने वाला व्यक्ति मुझे कड़वा बोल रहा है कुछ कड़वा दे रहा है या अच्छा अच्छा दे रहा है जैसे एक बच्चे का हमने उधार्म देखा बच्चे को माता-पिता नहीं पसंद आते क्यों? क्योंकि वो उसकी बातों की कमियों को उसको बताते हैं उसे अपने दोस्त पसंद आते हैं क्योंकि दोस्त उनकी कमिया नहीं बताते हैं, बलकि उसकी हां में हां मिलाते हैं, बच्चे को पसंद आता है कि उसके हर कोई मीठा बोले, लेकिन जब वेक्ती बड़े हो जाते हैं, ऐसे ही जब डॉक्टर के सामने एक छोटा बच्चा जा ये मेरी बिमारी को दूर कर देगा इसलिए जब भी कोई व्यक्ती हमारे हित के लिए हमें थोड़ा कड़वा बोले जब मेरे माता पिता या हमारे हितैशी हमें कहें कि तुम गलत हो तो उनसे शत्रुता नहीं पालनी चाहिए वोही तो मेरे सच्चे हितैशी है मेरा सच्चा हितेशी मेरा पडोसी नहीं है जो मेरे गलत करने पर भी मुझे टोकता ही नहीं है उसे कोई असर नहीं पड़ता कि मैं सही दिशा में जा रहा हूं कि गलत दिशा में जा रहा हूं उसे इसका कोई असर नहीं पढ़ता इसलिए वो मुझे नहीं टोकता इसलिए वो मेरी कमिया नहीं गिनाता मुझे माबाप मुझे मेरी कमिया गिनाते हैं क्योंकि वो मेरा हित चाहते हैं उन्हें असर पढ़ता है अगर मैं थोड़ा भी गलत जाऊंगा तो ये उन्हें बुर ठीक इसी तरह से जो समाद सुधारक, जो मार्क दर्शक होते हैं, उनमें भी दो तरह के लोग होते हैं, एक तो वो जो समाद सुधारक चाहते हैं, जो चाहते हैं कि लोगों को अच्छा उपदेश दिया जाए, लेकिन वो एक अलग रास्ता अपनाते हैं, अच्छी बाते बत आते रहेंगे, जो भी कुछ उनको ठीक लगेगा, ईश्वर की भक्ति के संबंद में सच बोलना चाहिए, किसी को परेशान नहीं करना चाहिए, हमें मीठा बोलना चाहिए, हमें अच्छा व्यावार करना चाहिए, यह बहुत सारी अच्छी बातें बताएंगे, लेकिन बात जब सामने बैठे व्यक्ति के दुर्गुणों को दूर करने की आती है, उसके लिए तो बताना पड़ेगा कि तुम में फला दुर्गुण है, यह दुर्गुण है, इसे छोड़ दीजिए, यहां परा कर वो रस्ता बदल लेते हैं, वो नहीं बताते कि तुम्हारे अंदर पना रखा है कि बस अच्छे अच्छा बोलते जाओ, अच्छे अच्छा बोलते जाओ, और जब कुछ गलत को गलत कहने की बारी आए तो वहां पर मौन साथ जाओ, ऐसे व्यक्ति समाज का हित कैसे कर सकते हैं, जो व्यक्ति गलत को गलत नहीं कह सकता है, वो समाज के लिए क प्यार से बोलना चाहिए, हमें किसी को परेशान नहीं करना चाहिए. वो ये सब बताते हैं, लेकिन जब बात गलत को गलत कहने की आती है, तो वो चूकते नहीं हैं, वो सीधे बोलते हैं, यहां हम गलत हैं, और इसको छोड़े बिना हम आगे नहीं बढ़ सकते. हमारे दूर्गुण जब तक हम से नहीं चूटेंगे तब तक हम धार्मिक कहलाने के योगिन नहीं बन सकते लेकिन सच को सच कहने में एक समस्या है जब आप सच को सच कहते हैं तो आप अपने पीछे दुश्मनों की फौज इकठी कर लेते हैं जब तक हम अच्छा अच्छा बोलते जाते हैं, हमारा कोई शत्रू नहीं होता, लेकिन जब हम अच्छे अच्छे के साथ में बुरे को बुरा भी बोलना प्रारम्ब कर देते हैं, तब हमारे शत्रू की संख्या बढ़ जाती है, और बस यही डर लोगों को सच नहीं बोलने देता जबकि सब को पता है कि सच क्या है और जूट क्या है दयानन सरस्वती जी ने जो ये सत्यार्थ प्रकाश लिखी इसमें एक वाक्य लिखा उन्होंने अपने अनुभवों के आधार पर लिखा और कहा कि मनुष्य का आत्मा अर्थातिक इनसान एक मानव उसके जो आत्मा होती है वो सत्य असत्य की जानने वाली होती है इनसान को पता है मनुष्य को पता है कि सच क्या है और जूट क्या है सही क्या है और गलत क्या है लेकिन फिर वो आगे लिखते हैं फिर भी वह सत्य को छोड़कर असत्य की और जुग जाता है मनुष्य सच को छोड़ देता और जूट की तरफ जुख जाता और कारण क्या बताए हट, दुराग्रह और स्वार्थ की पूर्ती के लिए जब व्यक्ति के स्वार्थ आड़े आ जाते हैं जब व्यक्ति मान करके बैठ जाता है कि यही सही है इसको तो मैं 15 साल से 20 साल से मानता रहूं इस बात को आज मैं कैसे मलनू कि मैं गलत मानता हुआ रहूं मेरे आहम पर ठेस पहुँचती है इसलिए फिर व्यक्ति सच जानते हुए भी सच को स्विकार नहीं करता और अलग-अलग रस्ते खोजने लगता है अपनी बात को सही सिद्ध करने के लिए ठीक इसी तरह से जिनको हम अपना मार्ग दर्शक समझते हैं जिनको हम अपना मार्ग दर्शक मानते हैं उनमें कम से कम न्यून न्यून तम इतना तो गुण होना ही चाहिए कि वो सही को सही गलत को गलत कहें स्कूल की कक्षा में एक अध्यापक पढ़ा है खड़ा है बच्चों को पढ़ा रहा है खूब पढ़ाया कक्षा में पढ़ाया बच्चों को काम दे दिया कि तुम सवाल करके लाओ इस प्रश्न को हल करके लाओ सब बच्चे प्रश्ण को हल करके ले गए जिन जिन के प्रश्ण सही थे उन पर सही का चिन लगा दिया ये भी सही है ये भी सही है ये भी सही है ये ही भी सही है लेकिन जिन बच्चों के प्रश्ण गलत थे उन्होंने गलत उत्तर लिखे थे गलत हल निकाला था, उनको गलत बताया ही नहीं, उनके लिए भी ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है और छोड़ दिया, क्या ऐसा अध्यापक एक छात्र को आगे बढ़ा सकता है, क्या ऐसे अध्यापक के भरोसे रह करके छात्र कभी उन्नती कर सकता है, क्या माता पित चाहेंगे कि ऐसे चात्र से हमारे बच्चे पढ़े क्या सरकार ऐसे अध्यापकों को माठ्यापन काली के लिए क्र नहीं युक गूसी बच्चे का प्रशन गलत हो उसका हल मालत हो.. तो अध्यापक उसको टोके, उस पर निशान लगाए कि तुमने गलत किया है, और उसको ठीक करके दिखाए, कि देखो इस तरह से ठीक होगा यह, यह इसका सही हल है, हम एक अध्यापक से यह अपेक्षा रखते हैं, पर यही अपेक्षाम गुरु से क्यों नहीं रखते हैं, कि जब वो अच्छी बातों को अच्छा कहें, तो उसके साथ साथ में जो दुर्गुण हैं, उन दुर्गुणों को दुर्गुण भी बोलें, जब वो यह कहें कि हमें किसी को कष्ट नहीं पहुँचाना चाहिए, तो वो यह भी कहें, कि देखो तुम जो यह काम कर रहा है उससे दूसरों को कश्ट पहुंच रहा है और ये गलत है तुम्हें इसको छोड़ना पड़ेगा हमें अपने चारों और ऐसे लोगों को रखना चाहिए जो हमारे दुरुगुणों को दुरुगुण कहें रामायण में एक बड़ा अच्छा सा श्लोक आता है और उस श्लोक में कहा गया कि राजन दुनिया में ऐसे बहुत से लोग हैं जो अच्छा बोलते हैं मीठा बोलते हैं कहते हैं पुरुषा बहवो राजन राजन हे राजा बहुत से लोग हैं इस दुनिया में पुरुषा हा पुरुष लोग बहवो राजन बहुत हैं ऐसे सततम प्रियवादी नहां जो हमेशा मीठ मिठा ही बोलते रहते हैं बहुत मीठा बोलेंगे इतना मीठा बोलेंगे कि चाशनी से भी मीठा हो जाए मधुमक्खियां भी उनके सामने अपने आपको ही ननुभव करने लगें ये हैं मीठा इतना मीठा बोलेंगे पुरुशाब बहबो राजन सततम प्रियवादी नहा लेकिन सचेत करते हैं आगे तो कहते हैं अप्रियस्य तु पत्यस्य वक्ता श्रोता चदुरलभा लेकिन ऐसी दवाई देने वाले जो खाने में कड़ भी लगती है अप्रिय पत्य पत्य अर्था निदान पत्यस्य पत्यस्य वक्ता तो दुरलभ है ही लोग नहीं बोलते कोई रिस्क नहीं उठाना चाहता कि सामने वाले को बोलो कि देखो भाईया तुम गलत कर रहे तुमारे अंदर तो इतनी गलतियां भरी पड़ी है इनको जरा ठीक करो तो कह रहे हैं वक्ता तो दुरलब हैं ही कोई नहीं बताता श्रोता चदुरलब है श्रोता भी दुरलब होते हैं जो सुन पाएं अपनी बुराईयों को, ऐसे श्रोता सुनने वाले दोनों ही दुरलब होते हैं। एक दम अहम पर ठेस पहुँचती है। नहीं पचता आसानी से। एक ऐसा ही बहुत अच्छा सा प्रकरण है। एक पुस्तक है किरातार जुनियम महाकाव्य है। किरातार जुनियम में एक प्रकरणाता है प्रारंभ में ही जब युधिष्ठिर दुरियोधन के राज्ये की इस्थिति का पता लगाने के लिए एक गुप्तचर को भेजते हैं। क्योंकि युधिष्ठिर इस समय वनवास में हैं, वन में रह रहे होते हैं। तो वो अपने गुप्तचर को भेजते हैं, जा वो पता लगाकर आओ दुरियोधन का राज्ये कैसे चल रहा है, कैसा राज लेकिन सावधन रहिएगा, दुरियोधन आपका शत्रू है, और अपने शत्रू की प्रशंसा किसी को अच्छी नहीं लगती, अपने शत्रू की प्रशंसा तो ऐसी लगती है, जैसे मेरी ही बुराई कर दियो। तो उस समय वो जो गुप्तचर हैं, वो दुरियोधन से कहते हैं, वो युधिश्टिर से कहते हैं, और युधिश्टिर से कहते हैं कि देखिए, अगर आपको सही सही जानना है, तो हमेशा प्रिय सुनने की इच्छा छोड़ दीजिए, कि मुझे हमेशा लोग अच्छा ही बताते जाएं, अच्छा ही बोलते जाएं क्योंकि अगर आपको अपना हित चाहिए अगर आप अपना भला चाहते हैं तो अपनी बुराई और शत्रू की भलाई शत्रू की प्रशंसा दोनों को सुनने में हमेशा तैयार रहना चाहिए नीती का एक और वचन है वो कहती है कि जीवन तुमें शत्रूगणा सदै वयेशाम प्रसादा सुविच अक्षणों हम यदा यदा में विकृतिम लभनते तदा दामाम प्रतिबुदहियंती ऐसे लोगों को अपने पास रखना चाहिए जो हमसे विरोध रखते हैं क्योंकि व वहां अपने विरोधियों से गिरे होते हैं तो एक एक कदम छांग कर रखते हैं क्योंकि हमें लगता है कि गलती से भी एक कदम गलत पड़ा नहीं कि सामने वाला मुझे पकड़ेगा और पकड़के कहेगा देखो तुम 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 हमारे माता पिता हमें डाटते हैं, फटकारते हैं, मारते हैं, टोकते हैं, उनका केवल एक ही उद्देश्य होता है, ताकि हम सही रास्ते पर रहें, कभी गलत रास्ते पर ना जाएं, जैसे एक चिकित सक होता है, चिकित सक हमें कड़वी दवाईयां देता है, हमें अंदर से बीमारी निकाल दी जाए क्योंकि वो जानता है कि इसके अंदर जो बीमारी छिपी हुई है वो इसका इतना बड़ा अहित करेगी आगे जाकर कि इसके जीवन पर ही प्रश्न लग जाएगा यह व्यक्ति जी नहीं पाएगा इसका जीवनी समाप्त हो जाएगा अगर इसको जिन्दा रहना है तो यह बीमारी निकालनी पड़ेगी और उस बीमारी को निकालने के लिए कोई शहद या चीनी के गोल से काम नहीं चलता शर्वत से काम नहीं चलता कभी कड़वी दवाईयां और कभी कभी शरीर को काटना फीटना पड़ता है तो जैसे हम अपने म हले के लिए कर रहा है जो भी कर रहा है ठीक वैसे ही जो धर्म का उपदेश करते हैं उन धर्मोपदेशकों के लिए भी हम ये शर्त रखें कि वो धर्मोपदेशक हमारी बुराईयों को खीच कर बाहर निकालें और अगर कोई धर्मोपदेशक ऐसा नहीं करता तो धर्मोपद सरस्वती जी इस मामले में सच्चे धर्म उपदेशक हैं। जैसे कि कल हमारी चर्चा चल रही थी कि दयारं सरस्वती ने सत्यार्थ प्रकाश में 14 समूलास लिखे हूं 14 समूलास में पहले के 10 समूलासों में ये बताया गया कि हमें जीवन जीना कैसे है जीवन जीने का बहतर तरीका क्या है हम अध्यात्म में सबसे अच्छा जीवन कैसे जीए हम अपनी संतान को अच्छी शिक्षा कैसे दें हमारे देश की शिक्षा पद्धती सबसे बहतर क्या हो एक ग्रिहस्थ एक अच्छा जीवन कैसे बिताए उस ग्रि सिध्धन्तों को माने और किनको न माने हम क्या खाएं क्या न खाएं हम क्या आचरण करें क्या न करें ये सारा का सारा तो दस्मे समुल्लास तक बता दिया लेकिन 11 समुल्लास से रिशी दयानन सरस्वती जी का उपदेशक पना जागरित होता है अब वो हमारे लिए एक चिकित सक एक डॉक्टर की तरह काम करते हैं कैसे डॉक्टर की तरह काम करते हैं दयानन सरस्वती जब इस संसार में थे कार्य कर रहे थे तो तब भी और आज भी जो भी मतपंथ समाज में चल रहे हैं उनमें चार मतपंथ मुख्य हैं जिनमें सबसे पहले तो पौरानिक लोग आते है जिनको हम सनातनी के नाम से जानते हैं उसके बाद में जैन और बौध आते हैं उसके पश्चाद इसाई आते हैं उसके पश्चाद इसलाम मुसल्मान आते हैं इन चारों के चारों धर्मों या धर्म ना कहकरके इनको केवल एक संप्रदाय कहें तो जादा अच्छा रहेगा इन चारों के चारों संप्रदायों में क्या सारी बाते अच्छी लिखी है और अगर सारी बाते अच्छी लिखी है तो चारों में कुछ बातें विपरीत क्यों है उल्टी क्यों है एक व्यक्ति कहता है मांस नहीं खाना चाहिए, दूसरा कहरा है खाना चाहिए, एक कहता है मांस खाना धर्म है, दूसरा कहरा है मांस खाना धर्म है एक व्यक्ति कहरा है कि मूर्ति को पूजना सही है, दूसरा कहरा है मूर्ति को पूजना गलत है एक व्यक्ति कहरा है भगवान होता है दूसरा कहरा होता ही नहीं है एकदम 36 का अकड़ा है कुछ चीजों में तो सब के सब तो ठीक नहीं हो सकते सब के सब तो अच्छे नहीं हो सकते ये तो बिल्कुल तैय बात है और जो लोग कहते हैं सभी अच्छे हैं जी, सभी बढ़ियां हैं जी, किसी की बुराई नहीं करनी चाहिए जी, बस इसका मतलब वही है कि वो मीठा मीठा बोलकर ठगना चाहता है अनुभवी लोग बताते हैं कि जो वेक्ती जितना मीठा बोले, उससे ज़रा थोड़ा बचके रहो, क्योंकि सबसे खतरनाक वही होता है दयारन सरस्वती जी ऐसे नहीं है, दयारन सरस्वती जी सीधे बोलता है, तुम महीं ये गलत है तो अगर इन सभी संपरदायों में सारी बाते अच्छी हैं तो आपस में विरोधी बाते क्यों हैं, इसका मतलब सारी बाते अच्छी नहीं है गलत बाते भी हैं, कुछ विपरीत बाते भी हैं, कुछ ऐसी बाते भी हैं जिनको छोड़ना पड़ेगा क्योंकि इस दुनिया में जगड़े अधिकतर संपरदायों के नाम पर चल रहे हैं दुनिया की सबसे बड़ी संबस्या लोगों के दिमाग में भरा हुआ संपरदायवाद है धर्म अलग है, संपरदाय अलग है धर्म दुनिया के सभी मनुष्यों के लिए एक जैसा होता है धर्म एक नियम है एक कानून है जैसे किसी भी देश का अपना एक कानून होता है एक नियम होता है और वो देश के सभी लोगों पर लागू होता है वो उस राजा का बनाया हुआ होता है या धर्ब सभा का बनाया हुआ होता है ठीक वैसे ही इस दुनिया में जब मनुष्य आया इंसान आया तो उसने इंसान के लिए क्या नियम कानून बताए कि तुम्हें ऐसे जीना है ऐसे रहना है क्या उसने देश के हिसाब से नियम कानून बता है कि भारत में रहने वाले लोगों के लिए ये कानून होंगे और पाकिस्तान में रहने वाले लोगों के लिए ये नियम कानून होंगे उसके दिरिष्टी में तो न भारत है न पाकिस्तान है उसके लिए तो केवल मनुश्य है, संसार है, दुनिया है, भगवान के लिए देशों की सीमाएं नहीं है, देशों की सीमाएं इंसान ने बाटी है, इसलिए इस दुनिया के हर मनुश्य पर लागू होने वाला नियम भी एक जैसा होना चाहिए, बस वो धर्म है, जिस नियम का पालन दुनिया के हर मनुष्य को करना चाहिए वो नियम धर्म कहलाता है और जो हमने बनाए हैं जो आदमी ने बनाए हैं कि हम ऐसे रहेंगे हम ऐसे रहेंगे वो धर्म नहीं है तो फिर ये जो संपरदाएं हैं जो संपरदाएं के नियम है जिसने इस दुनिया में बखेडा खड़ा कर रखा है क्या उनका कोई समाधान है क्या उन नियमों को गलत को गलत बोलने वाला कोई है जो कोई कह सके कि ये गलत है क्योंकि सब चल रहे हैं सबने एक policy अपना रखी है सब लोगों का अपना एक ढर्रा बन पड़ा है और सबने तै कर लिया है कि बस हमें अपनी बात तो रखनी है लेकिन दूसरे की गलत को गलत नहीं कहना है जब तक हम दूसरे की गलत को गलत नहीं कहेंगे तो क्या वो देश अच्छे से चल जाएगा उस देश के समी लोग रोगी रहेंगे और रोगी रहते रहते ही उनको दवाईया काम नहीं करेंगे क्योंकि सरकार में यह दम नहीं है कि वो बुरे को बुरा कह सके इसलिए दयानन सरस्वती जी अंदर हिम्मज उटाते हैं कि वो गलत को गलत कहते हैं वो पहले ऐसे वेक्ति हैं और वो किसी एक वेक्ति को गलत नहीं कहते उनकी एक और खासियत है वो यह नहीं कहते कि जो इसलाम मत है उसमें इतनी कमिया है इतनी कमिया है इतनी कमिया है और धेर सारी कमिया गिना दी फिर उसके बाद में जो इसाई हैं उसमें इतनी कमिया है और धेर सारी कमियों की सूची गिना दी यह गलत यह गलत है उनकी यह मान्यता गलत है फिर उसके बाद जयनओर बहुत न भी गिना दिए और जब बात आई सनातन धर्म उपर क्योंकि वह स्वयम् सनातन धर्म पैडा हुए एक हिंदु के घर में पैडा हुए जब बात आई वहां की तो चुप मौन साथ गए नहीं ऐसा नहीं दैनांसर अस्वती जी ने किया उनके लिए दुनिया का हर मनुष्य अपना है और जब वो कमी बता रहे हैं न तो वो इस दृष्टी से बता ही नहीं रहे कि मैं कुछ और मानता हूँ तुम कुछ और मानते हो जिस संपरदाय को तुम मानते हो न जिस मत को तुम मानते हो वो तो इतना बुरा है जैसे कि प्राया लोगों की आदत होती है कि वो तो इतना बुरा है और मैं जिस मत को मानता हूँ वो तो इतना अच्छा देखो उसमें तो कोई कमी नहीं है उसकी गलतियों को भी हम सही सिद्ध करने लगते हैं ना ना दयानन सरस्वती जी इस दृष्टी से बताते ही नहीं है उनकी एक ही दृष्टी होती है कि वो केवल इनसान के भले के लिए बता रहे हैं तो इनसान इसलाम में भी वही है, इनसान इसाइमत में भी वही है, इनसान बौधों में भी वही है, इनसान जैनियों में भी वही है बिल्कुल एक जैसा है इनसान इसलिए दयानन सरस्वती जी सब के लिए एक जैसी बात बोलते हैं कि भाई तुम यहां पर गलत कर रहे हो तुम यहां गलत कर रहे हो इसको ठीक कर लो गे तो सुखी हो जाओगे और बस इसी तौर तरीकों को लेकर के सत्यारत प्रकाश के बाद के चार समूलास हैं 11वा समूलास 11वे समूलास में दयानन सरस्वती जी सबसे पहले अपने घर की बीमारियों को दूर करने की कोशिश की है कि जहां मैं रहता हूँ, जिन लोगों के बीच में मैंने जन्म लिया, सबसे पहले उसकी बीमारियां दूर करने की जिम्मेदारी है मेरी, तो भारत में जितने भी भारत में भी विशेशकर जिसको हम हिंदू समाज कहते हैं, उस हिंदू समाज में जितनी कुरीतियां पैदा ह और वो कुरीतियां कैसे पैदा हुई तो दयानन सरस्वती जी कहते हैं कि महाभारत के युद्ध में बहुत से विद्वान मारे गए और महाभारत का युद्ध हुआ ही इसलिए क्योंकि लोग अपने धर्म का पालन कर नहीं रहे थे पूरा सा ठीक से तो महाभारत का कानून परंपराएं थी जो पाखंडिया अंधविश्वास से जुड़ी हुई थी तो ये धीरे-धीरे कुरीतियां जो समाज में आनी शुरू हो गई इन कुरीतियों को निकालने के लिए दयानन सरस्वती जी ने 11 वहां समुल्लास लिखा तो हिंदू धर्म में जिसको हम ह जितने भी छोटे-छोटे-छोटे-छोटे संपरदाय बन गए और वो संपरदाय आपस में लड़ने लगे कुछ संपरदाय केवल भाग्ये के भरोसे हो करके बैठ गए और अपने कर्म को उन्होंने तिलान जली दे दी कर्म करने का किसी की भी आदत नहीं रही कोई समस्या सामने खड़ी है और वो व्यक्तिकेवल भाग्वान के भरोसे बैठे हैं कि एक दिन भाग्वान आएगा कुछ करेगा अरे भाग्वान ही सब कुछ करता है हमें करने की क्या जरूरत है तो ये जो कुरीतियां समाज में पैदा हुई इनका दयानन सरस्वती ने खंडन ग्या बहुत सारी कुरीतियां आइं तो वो कुरीतियों के विरोध में जो आवाज उठाई वो महात्मा बुद्ध ने उठाई वो महावीर ने उठाई और उन्होंने जब इसके खिलाफ आवाज उठाई तो उनका अपना एक अलग मत अलग संपरदाय बन गया लेकिन समय के साथ उसमें भी बहुत सारी कुरीति आ गई उन कुरीतियों का खंडन दयानन सरस्वती जी ने 12वे समुलास में किया और जैसा कि मैंने कहा था पहले उद्देश्य के वले एक ही है कि उस संपरदाय में भी जो मनुश्य है वो भी तो सुखी रहना चाहिए और उसके सुखी न रहने के उसके दुखी रहने के उसकी समस्याओं का क्या कारण है जो धार्मिक कारण है धार्मिक गलत मान्यताई हैं उनको दयानन सरस्वती ने सीधे बता दिया कि ये गलत है अब आते हैं तेरहवे समुलास, तेरहवे अध्याय पर, तेरहवे अध्याय में दयानन सरस्वती जी ने जो इसाई मत में जो गलत बाते हैं, इसाई मत की ऐसी बाते जो बुद्धी पर खरी नहीं उतरती हैं, जिनको मानने से मनुष्य का इंसान का कभी भला हो नहीं सकता है, उन सारी की सारी बुराईयों का, गलत बातों का दियानन सरस्वती ने विरोध किया है और विरोध मैं फिर बोलता हूँ, वो इसलिए नहीं किया कि मैं सानातन धर्म में, हिंदु धर्म में पैदा हुआ हूँ और वो इसाई धर्म है इसलिए मुझे उसका खंडन करना है इसलिए मुझे उसकी बुराई करनी है नहीं उसके लिए केवल एक ही उद्देश्य है कि इनसान का भला होना चाहिए और आगे आता है 14 वा समुल्लास 14 वा दिहाय जिसका विशय है संसार में जो इसलाम मत फैला हु या उनके कारण से समाज में जो बीमारियां जो समस्याएं फैली हुई है चाहे वो मानसाहार की हो चाहे वो पारिवारिक समस्याएं हो उन सब समस्याओं को देखते हुए दयानन सरस्वती ने 14 वा समुल्लास लिखा ताकि जो इसलाम को मानते हैं वो लोग भी बुराईयों को पुरीतियों को छोड़ करके अच्छे मनुष्य बन सकें तो ये जो चार समुलास हैं ये एक तरह से बीमारी को दूर करने के लिए लिखे गए हैं ताकि जो भी गलत है उस गलत को गलत माना जाए और दयानन सरस्वती की धर्म की एक परिभाशा है और वो परिभाशा बहु बहुत सारे हैं अंगिनत संपरदाएं हैं इस संसार में लेकिन दयानन सरस्वती जी की धर्म क्या है जिस धर्म को कुछ लोग कहते हैं कि धर्म तो अफीम की तरह होता है आदमी जो एक बार धर्मिक हो गया धर्मिक कटरता आ गई वो आदमी फिर पागल हो जाता है वो गुरुद द्वारे में एक छोटा सा बच्चा जो पागल है जिसको यह पता भी नहीं कि धर्मगरंथ होता क्या है सम्मान अपमान होता क्या है केवल एक संशय मात्र पर उस बच्चे को पीट पीट कर मार दिया गया सोचिए जो अभी बुद्धी से अपंग है थोड़ा कतों को देखते हुए मार्क्स कहता है कि धर्म अफीम की तरह है जो खाले वो पागल हो जाता है वो बेकार हो जाता है दयानन सरस्वती तो धर्मिक है वो तो कहते हैं धर्म होना चाहिए तो फिर धर्म कौन सा होना चाहिए तो वो कहते हैं कि एक सूची तयार करो दुनिया क जितने मत संपरदाएं हैं वो जिन जिन बातों को मानते हैं उन सब की एक सूची तैयार कीजिए और उन सूचीयों में ऐसी बातें मिलाईए जो सब में हैं जैसे सच बोलना चाहिए हर मत संपरदाए कहता है किसी को कश्ट नहीं पहुँचना चाहिए हर्मत संप्रदाय कहता इसलाम और इसाईयत में कुरान और बाइबिल भी कहती है कि किसी को दुख मत पहुँचाओ एक इनसान को मारना समझो पूरी की पूरी इनसानियत को मारना इतनी बड़ी बड़ी बातें में लिखी है ऐसी बातों की सूची बनाओ कि जो सब उमें एक जैसी है प्यार से बोलना चाहिए चोरी नहीं करनी चाहिए इस संसार को सुखी रखना चाहिए यह सारी की सारी जितनी भी बातें की सूची तैयार करो तो जो एक जैसी बातें मिल जाएं उनको निकाल के अलग करो बस वो धर्मा है और जो सब अलग-अलग मानते है मांस खाना चाहिए की नहीं खाना चाहिए एक शादी करनी चाहिए की हजार शादी करनी चाहिए बुढ़ापे में शादी करनी चाहिए की जवानी में शादी करनी चाहिए देवता ये होना चाहिए की वो होना चाहिए मूर्ति के सामने उसे वाईन पिलानी चाहिए कि उसके सामने सर जुका करके नमाज पढ़नी चाहिए कि घंटी बजा करके उसकी पूजा करनी चाहिए ये अलग-अलद है सब में इसका मतलब ये धहर्म नहीं है क्योंकि धहर्म वो हो सकता है जो निर्विवादित हो इसलिए हम लोग इस सत्यार्थ प्रकाश के स्वाध्याय करते समय इन बाकी के चार समुलासों को भी साथ में पढ़ेंगे ये मैंने एक छोटी सी भूमी का दो दिन में आप लोगों के सामने रखी कि सत्यार्थ प्रकाश हमारे लिए क्यों जरूरी है क्योंकि सत्यार्थ प्रकाश ये तो बताती ही है कि अच्छा क्या है सत्यार्थ प्रकाश ये भी बताती है कि बुरा क्या है जो कि बहुत कम लोग बताने का साहस करते हैं क्योंकि सब को डर होता है कि अगर बुरे को बुरा बता दिया तो वो मेरा दुश्मन बन जाएगा, वो मुझे जीवित नहीं छोड़ेगा और ये दयानंस के साथ भी हुआ, महरशी दयानंस अरस्वती जी को 17-18 बार जहर दिया गया, उन पर जीवित साप फेंके गए, उन प धर्मोपदेशक में होगी, समझ दीजिए, उससे बड़ा हितैशी और हमारा कोई हो नहीं सकता, भला चाहने वाला कोई नहीं हो सकता, तो मेरी दृष्टी में अगर धर्मोपदेशकों को देखा जाए, जो हमें बताते हैं कि हमें व्यवहर कैसा करना चाहिए, उन में दया सत्यार्थ प्रकाश की भूमिका से एक-एक वाक्य को देखते जाएंगे और एक-एक विशय को देखते जाएंगे कि दयानन सरस्वती ने ये बात लिखी क्यों, महर्शी इस पंक्ती को क्यों लिखते हैं, इससे उनका क्या अभिपराय रहा होगा, वो क्या समझाना चाहते हैं हमें, और हमें क्या समझना है, ये हम कल से देखेंगे, आप सब लोगों का धन्यवाद, ओम, शम